आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फिजिकल केमिस्ट्री जिसमें चैप्टर लिए हैं आज हम सॉल्यूशन चैप्टर जो की नीट के लिए बहुत इंपोटेंट चैप्टर है इसमें हम लोग कंसेंटेशन टर्म्स का डिसकस करेंगे आज इस वीडियो में तो जन्रेली कंसेंटेशन टर्म्स जब भी बात करते हैं तो यह तीन तरह का आपको percentage वाले दिखते हैं उसके बाद mole fraction उसके वाद और वी dilution वाले होते हैं तो सबसे पहले हम percentage की बात करेंगे इस वीडियो में तो पहला percentage का question बनता है weight by weight से दूसरा बनता है weight by volume से और तीसरा बनता है volume by volume से तो चलिए हम बारी-बारी से discuss करते हैं और हम आपको trick भी बताएंगी किस तरह से आप इस percentage वाले question को solve करेंगे तो यहां पर कुछ point है आप देख लीजिए यहां पर solution का formula क्या होता है solute plus solvent तो solute को हम यहां से B से denote करेंगे और solvent को A से denote करेंगे जब यह दोनों मिलेगा तभी solution बनेगा तो आपको यह point याद होने चाहिए चलते है next वीडियो पर आपको mole निकालना आना चाहिए तो आप लोग class 11 में पड़े होंगे mole किस तरह से निकालते हैं तो एक बार मैं आपको बता देता हूँ mole निकालने के लिए formula होता है number of given particles by formula weight और दूसरा होता है mass given in gram by formula weight formula weight क्या है अगर atom दिया है तो उसका atomic weight लेंगे molecule दिया है तो molecular weight लेंगे और अगर iron दिया है तो ironic weight लेंगे इतना बात clear है अब चलते हैं जैसे मान लीजिए हम पहला वाला डिसकस कर रहे हैं क्या मैंने बताया यह पहला डिसक्स कर रहे हैं हम, weight by weight, इसको हम डिसक्स कर रहे हैं, तो, यहाँ पे देखिए, पहला क्या हम डिसक्स कर रहे हैं, weight upon weight, w by w, तो माले जीए हमको question में दिया है, 30 percentage weight by weight, यूडिया है तो इसको हम किस तरह से पहले लिखेंगे अगर आप लिखना सीख जाएंगे तो आप इस question को आसानी से solve कर पाएंगे तो देखें यहां पर हम लिखें है 30 gram यूडिया is present in 100 gram of solution भाई 30 gram weight by weight है जब 100 gram solution होगा तभी तो 30 gram यूडिया present होगा तो इसको किस तरह से हम लिखेंगे 30 gram यूडिया is present in 100 gram of solution मान लिखें यहां पर अगर 20 लिखा रहाता 20 percentage weight by weight तब क्या लिखते हैं तब लिखते है 20 gram यूडिया is present in 100 gram of solution 100 लिखना तो कमपलसरी है और आपको जितना percentage दिया रहेगा उसको लिखेंगे पहले तो यहां पर 20 दिया है अगर यहां पर 50 दिया रहाता तो यहां पर 50 लिखते है 50 gram यूडिया present in 100 gram of solution अब इसका formula किस तरह से बनाएंगे किस तरह से formula लिखेंगे और question solve करेंगे तो formula यहां पर देखे लिखा है percentage weight by weight is equal to weight of solute solute को मैंने क्या बताया था बी लिखेंगे तो यहां पर वही weight of b लिखेंगे उसके बाद weight of solvent plus weight of solute solvent को हम क्या लिखे थे a से और solute को b से denote किये थे तो यहां पर b लिखा है in 200 करेंगे तो आपको यह weight by weight वाला question आसानी से solve हो जाएगा तो चलिए मैं आपको question दिखाता हूं और उसको किस तरह से apply करेंगे यह weight by weight तो आज यह यहां पर एक question है आप इस question को पढ़िए क्या लिखा है a solution is prepared by adding 2 gram of solute and 18 gram of solvent find percentage weight by weight मैंने आपको क्या बताया percentage weight वाले question में आपको क्या-क्या यहां पर दिया है वो लिख लेते हैं तो हमको यहां पर दिया गया है जो 2 gram of solute है solute को हम किस तरह से लिखते हैं और wb यह मेरा solute हो गया यह कितना है 2 gram उसके बाद क्या है solvent हमको दिया है इसको a से denote करते हैं यह दिया है 18 gram कितना है 18 gram बस अब आपको क्या करना है formula apply करना है तो formula apply करने के लिए आपको formula याद होना चाहिए तो formula मेरा क्या था percentage weight y weight equal to weight of solute upon weight of solvent plus weight of solute यही formula था अब आपको क्या करना है इस पर put कर देना है तो weight of solute मेरा कितना दिया हुआ है 2 gram weight of solute कितना है 2 gram 2 upon weight of solute कितना है मेरा sorry solvent 18 आप plus weight of solute कितना है 2 into क्या करना है 100 कर देना है तो इसको जब आप solve करेंगे तो आपको answer आएगा 10 percentage कितना आसान था यह question बस आपको लिखना आना चाहिए weight by weight को जैसे मैं आपको बताता हूं मान लीजिए लिखा राता 60 percentage weight by weight तो इसको किस तरह से लिखते 60 gram इसको इस तरह से लिखते हैं तो चलिए अब मैं आपको दूसरा point बताने वाला हूं दूसरा percentage वाला किस तरह से उसको solve करेंगे अब दूसरा है मेरा weight by volume weight by volume मौन लीजिए यहां पर लिखा है 50 percentage weight by volume H2SO4 यानि sulfuric acid तो इसको किस तरह से लिखेंगे इसको लिखेंगे 50 gram of H2SO4 is present in 100 ml of solution यहां पर ml क्यों आ गया क्योंकि यहां पर volume है weight by volume है वहां पर weight by weight था तो इसको इस तरह से लिखेंगे अब इसका formula क्या होता है weight by volume का weight of solute by volume of solution into 100 volume of solution क्या VA plus VV वही है मेरा यह volume of solution तो इस पर direct formula पुट करेंगे अहां सरा जाए अब next क्या है volume by volume जैसे मालेजिए यहां पर लिखा 30 percentage volume by volume NaCl sodium chloride तो इसको किस तरह से लिखेंगे 30 gram of NaCl present in 100 ml of solution अब इसका formula क्या बनता है volume of solute by volume of solution into 100 इस formula पर पूट करेंगे आपका weight by weight sorry volume by volume का question solve easily solve हो जाएगा तो बस आज के वीडियो में इतना है फिर हम next video में आपको बताएंगे mole fraction किस तरह से mole fraction का question solve करते हैं मिलते हैं next video